आखिर क्यों उत्तर प्रदेश के IPS अधिकारी जस्वीर से उनको उत्तर प्रदेश सरकार ने निलंबित कर दिया ऐसी क्या वज़ा रही होगी जिसकी वज़े से IPS जस्वीर सिंग के डिपार्टमेंट नहीं उन्हें दरकिनार कर दिया आखिर क्या ऐसी वज़े थी जिसकी वज़े से उत्तरप्रदेश सरकार को यह बड़ा कदम उठाना पड़ा दरसल यह मामला तब सुरू हुआ था जब IPS जस्वीर सिंग ने मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ को 2002 में राष्टि सुरक्षा कानून यानी रासुका के तहट गिरफतार किया था इस गिरफतारी के कारण अधिकारी जस्वीर सिंग सुर्खियों में बने रहे परंतु इतने समय के बाद उत्तरप्रदेश सरकार ने उन्हें नलंबित कर दिया है अधिकारी ने कुछ दिन पहले ही एक अंग्रेजी वेबसाइट को इंटर्वी में बताया था कि योगी आदितिनाथ को गिरफतार करने के कारण किस तरह उन्हें दरकिनार किया जा रहा है दो हिंदू की खबर के मुताबिक उत्तरप्रदेश पुलिस प्रवक्ता आरके गौतम ने इस बात को साफ कर दिया है कि 1992 केडर के IPS इदिकारी जस्वीर सिंग को निलंबित कर दिया गया है हाला कि गौतम ने ये नहीं बताया कि सिंग के खिलाफ की सधार पर ये करवाई की गई है उत्तरप्रदेश पुलिस की वेबसाइट के मुताबिक जस्वीर सिंग अपर पुलिस महानिदेशक यानि रूल्स एंड मैनुवल पद पर तैनाथ थे उन्हें 14 फरवरी को निलंबित किया गया था प्रमुक्ष सचीव ग्री अरविंद कुमार का कहना है कि इंटर्वियों विवाधी तरीके से बयान देने और चार फरवी से ड्यूटी पर उपस्थित न रहने के चलते करवाई की गई है यह बात ADG ने 30 जनवरी को इंटर्वियों में कहा था महराज गंच के SP रहते जस्वीर सिंग ने अभी के मुख्यमंत्री एम गोरख पुरके तातकालिन साथ-साथ योगी आधितिनाथ को रासुका के तहत गिरफतार किया था आखिर ऐसी क्या वज़ा रही जिससे यह कदम उठाना पड़ा इसकी वज़ा साफ नहीं हुई क्या योगी की सरकार में कानून का पालवन करने वाली लोगों के साथ ऐसा भैवार किया जाता है माना जा रहा है कि उन पर केस वापस लेने के लिए कई बड़े लोगों का दबाव था 30 जनवरी को ओफिंटन पोश्ट में छपे एक रिपोर्ट में सिंग के हवाले से कहा गया कि उन्होंने भारतिय जनता पार्टी के राजनेताओं के दबाव के बावजूद तातकलिन सांसत के खिलाफ निरोधात्मक नजरबंदी का मामला वापस लेने से इनकार कर दिया था उस समय भाजपा केंद्र में और बहजन समाज पार्टी उत्तर प्रदेश में सत्ता में थी दो दिन बाद उन्हें यूपी पुलिस के खाद प्रकोष्ट यानी फूट सेल में तैनात कर दिया गया था पिछले कुछ सालों में अपने कामों का खुलासा करते हुए सिंग ने हुफिंटन पोस्ट को बताया कि 2017 में सत्ता में आई योगी आदितनात के बाद वे IPS में पराय की तरह हो गए हैं उनको सबने नजर अंदाज करना सुरू कर दिया था साइध इसलिए क्योंकि यह एक वज़ा हो सकती है कि 2002 में गिरफ्तार हो चेकि योगी सरकार का उन पर दबाव हो या उन्हें तबज्जो नहीं दी जा रही हो हफिंटन पोस्ट के अनुसार सिंग ने कहा कि निताओ और मंत्रियों के खिलाफ करवाई करने के करण उन्हें या मोल चुकाना पड़ रहा है IPS एदिकारी ने योगी सरकार द्वारा मुट बेड़ा त्याओ पर भी सवाल उठाया था सिंग ने न्यूज वेबसाइट से कहा कि वे राजनेतिक व्यक्तियों के प्रतीवाफदारी चाहते हैं या पूरी तरह असम्वेधानिक है यदि हम विरोध नहीं करते तो चीजें बदल नहीं सकती है विरोध करना सबसे अधिक पुरिस्कृत करने वाली बात है रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि अपनी सेवा के 26 वर्स में सिंग केवल 6 वर्सों तक ही वास्तिविक पुलिस कारे संभाल पाए रिपोर्ट के मुताविक या एक भयावा हिस्तिती है कि उत्तर परदेश जैसे विसाल और कानून विहिन राज्यों में निताओ के खिलाफ कारवाई करने वाले IPS एजिकारियों को कोई काम नहीं दिया जाता यह कैसी सरकार है यह कैसा कानून है जहां अपने काम को पूरे दिलो जान से करने वाले कानून को मानने वाले लोगों के साथ इस परकार का सुलुक किया जाता है योगी सरकार में इस परकार से कई घटनाय होती रही है जिसकी लिस्ट काफी बड़ी है और जिनका खुलासा भी नहीं हो सका सालों पहले अरेष्ट होने का सायद एक बदला हो सकता है जो योगी ने लिया दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें